सिक्किम के गंग टोक में भारी बारिस हुई जिसके चलते गंग टोक नाथुला हाईवे पर भूसकलन हो गया इसमें आठ मजदूर मलवे के नीचे दब गए जिन में से एक मजदूर की मौत हो गई मृतक की पहचान अरुणाचर प्रदेश निवासी कालू तमांग के रूप में हुई है तो वहीं अन्य मजदूरों को रिस्क्यू टीम ने बचा लिया है उन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भरती करवाया गया है तो वहीं भारती सेना वन अधिकारियों और सेरे थांग कुली स्टेशन ने बचा अभियान चलाया Bureau Report, IPN